Hey guys, welcome to another new video. तो आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं टॉप थ्री AI tools के बारे में, जो कि इमेज जनरेटर्स होंगे, जिनके बारे में आपको लाजमी से मालूम होना चाहिए। तो विदाउट एनी डिले चलते हैं अपने पहले नंबर के नंबर वन की तरफ, जो कि है ADOPE Firefly. ADOPE Firefly में यहाँ पे जैसे ही आ जाते हैं तो इसकी लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। वहाँ पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो फिर कुछ इस तरह का इंटरफेस में आएंगे। यहाँ पे सिंपली आपको दिख रहा होगा जनरेट इमेज नाउ, तो सिंपली हम इस पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद ये कुछ इस तरह के इंटरफेस में यहाँ पे आ जाएगा। यहाँ पे लोडिंग हो रहा है, तो लोडिंग थोड़ी देर होने के बाद ये कुछ इस तरह के इंटरफेस में आएगा। यहाँ पे आपको दिख रहा है डिस्क्राइब योर इमेज, प्रमोट देना है यहाँ पे आपको। तो हम तीनों टूल्स में एक ही प्रमोट यूज़ करेंगे और तीनों का रिजल्ट्स हम यहाँ पे चेक करेंगे। तो यहाँ पे तीनों को मैंने पहले जो ADOPE Firefly है उसको मैंने ये प्रमोट दे दिया है। तो यहाँ पे मैं इसको और कॉपी कर लेता हूँ ताकि मैं दूसरों को भी ये दे सकूँ। तो अब यहाँ पे मैंने कॉपी कर लिया। अब यहाँ पे मैं जनरेट पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे हमारी इमेजेस जनरेट होने से पहले यहाँ पे साइन अप मांगते हैं, तो आपने यहाँ से गूगल अकाउंट से साइन अप कर लेना है। देन यहाँ पे हमारी ये हो रही हैं। तब तक हम दूसरे नंबर की तरफ चलते हैं, जो कि है हमारा कैपलोट यानी Bing Image Creator. तो इसमें यहाँ पे हम आ चुके हैं, इसमें भी आपको साइन अप कर देना है। उसके बाद यहाँ पे आपको दिख रहा होगा सरप्राइज मी और ऊपर आपको एक प्रमोट देना है। तो प्रमोट में हम सेम जो है प्रमोट वो कॉपी करके आए हैं उसे यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं। यहाँ पे देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने क्रिएट नाउ पे क्लिक कर दिया है। तो यहाँ पे भी हमारे इमेजेस जनरेट होना स्टार्ट हो चुके हैं। तो अब हम तीसरे की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा है ideogram. तो यहाँ पे ideogram में जैसे ही यहाँ पे आ जाते हैं तो ये कुछ इस तरह का इंटरफेस में आता है। तो इसमें भी साइन अप पहले कर देना। उसके बाद यहाँ पे प्लस का आइकॉन आपको शो होगा, तो सिंपली हम प्लस के आइकॉन पे क्लिक कर देंगे। ठीक है, तो यहाँ पे देख सकते हैं प्लस का आइकॉन हमें शो हो रहा है। तो सिंपली आपने इस पर क्लिक करना है। देन यहाँ पे आपको अपनी इमेज को डिस्क्राइब करना है। वही प्रमोट यहाँ पे भी मैं पेस्ट कर देता हूँ और यहाँ पे जनरेट नाउ पे क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे हम प्रमोट दे चुके हैं। तो यहाँ पे सिंपली हम अब क्या करेंगे, जनरेट पे क्लिक करेंगे और नीचे फ़ोटो और सिनेमेटिक का जो है वो रोल प्ले वाला ऑप्शन ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे हमने वो फ़ोटो जो स्टाइल सेलेक्ट कर लिया, सिनेमेटिक और फ़ोटो स्टाइल सेलेक्ट करना। देन यहाँ पे रिजल्ट्स आपको देख सकते हैं। पहले ideogram का यहाँ पे रिजल्ट चेक करते हैं। ये रहा ideogram का, जो कि यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही लुक अमेजिंग दे रहा है। यहाँ पे देख सकते हैं एकदम परफेक्टली। यहाँ पे देख सकते हैं ये भी बहुत ही अमेजिंग इमेज है, ये भी। तो यहाँ पे काफ़ी सारी अच्छी इमेजेस ideogram ने बना के दी है। तो दूसरों इमेजेस टूल्स का भी देखते हैं, वो भी इमेजेस जनरेट हो चुकी हैं। तो उनका भी यहाँ से सिंपली हम सबसे पहले इनको डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड करने के बाद अब दूसरे टूल की बारी आती है जो कि ADOPE Firefly है। तो यहाँ पे देख सकते हैं ADOPE Firefly ने भी बहुत ही अच्छे इमेजेस जनरेट हमें करके दे दिए हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं बहुत ही थ्री डी और एच डी क्वालिटी में ये फ़ोटोज़ हैं और बहुत ही रियलिस्टिक भी लग रहे हैं। तो इनको भी यहाँ से हम इजीली डाउनलोड कर सकते हैं। ऊपर आपको डाउनलोड का बटन शो हो रहा होगा, तो सिंपली आपने उस पर क्लिक कर देना है, तो आपके जो फ़ोटोज़ हैं वो डाउनलोड यहाँ से हो जाएंगे। और यहाँ पे देख सकते हैं जो ADOPE FIREFLY है वो ideogram से थोड़ा बेटर है, ठीक है, क्योंकि इसमें बहुत ही रियलिस्टिक और काफ़ी अच्छे लुक वाली इमेजेस जनरेट होके आ चुकी हैं। तो अब हम बात करते हैं अपने तीसरे नंबर की, जो है Bing Image Creator। तो इसके रिजल्ट्स हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे देख सकते हैं बहुत ही रियलिस्टिक इमेजेस यहाँ पे जनरेट हो चुकी हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं एकदम परफेक्ट लुक वाली इमेजेस हैं। यहाँ पे आप जैसा देख सकते हैं तीनों में हमने एक ही प्रमोट दिया था और तीनों के रिजल्ट्स बहुत ही डिफरेंस हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सबसे ज़्यादा बेस्ट होगा आपने वो उसके बारे में कमेंट कर देना है कि आपको कौन सा बेस्ट लगा इन तीनों में से। तो मुझे जो बेस्ट लगे हैं वो है तीनों ही बहुत अच्छे लगे हैं। क्यों बात करें, क्योंकि ideogram भी बहुत ही अच्छा है, ADOPE FIREFLY और Bing Image Creator भी, दो तीनों बहुत ही ज़बरदस्त AI tools हैं। आप इन्हें डेली लाइफ में यूज़ कर सकते हैं इमेज जनरेट करने के लिए। Thank you so much for watching this.